थोड़े समय पहले मेरे साथी विधायक साहब कह रहे थे कि साहब जो युवा है नशे की ओर जा रहे हैं, नशा कर रहे हैं, चिट्टा फैल रहा है, इसमें का पता नहीं क्या क्या नशों के नाम ले रहे थे। साहब उनको रोजगार तो दो। सुबह हम लोग यहां पे नौ बजे आके बैठते हैं, रात को नौ बजे तक निकलते हैं। साहब नशा तो दूर, खाने का ही पता नहीं चलता। आपने अभी कहा कि साहब हम चार लाख युवाओं को रोजगार देंगे। मैं स्वागत करता हूं, मैं टेबल बजा के आपके इस फैसला का स्वागत करता हूं। पर चार लाख युवाओं को रोजगार दोगे कैसे? आप अगर उनको रोजगार दोगे तो कोई नशा नहीं करेगा। और रोजगार देने के लिए हमने क्या पॉलिसी बना रखी है? कोई यूथ पॉलिसी? युवाओं की अगर मैं बात करूं, युवाओं के रोजगार की बात करूं, तो पूरे देश में लगभग आठ से नौ प्रतिशत तक बेरोजगारी है। वहीं हमारे राजस्थान में वो बेरोजगारी दर सत्ताईस परसेंट। सभापति महोदय, अभी युवाओं की बात चल रही थी, खेलों की बात चल रही थी। राजस्थान जो भौगोलिक रूप से सबसे बड़ा राज्य है, युवाओं की अगर मैं बात करूं, युवाओं के रोजगार की बात करूं, तो पूरे देश में लगभग आठ से नौ प्रतिशत तक बेरोजगारी है। वहीं हमारे राजस्थान में वो बेरोजगारी दर सत्ताईस परसेंट है। सबसे ज्यादा अगर कहीं बेरोजगार आज के समय में कहीं है तो वो हमारे राजस्थान में। थोड़े समय पहले मेरे साथी विधायक साहब कह रहे थे कि साहब जो युवा है नशे की ओर जा रहे हैं, नशा कर रहे हैं, चिट्टा फैल रहा है, इसमें का पता नहीं क्या क्या नशों के नाम ले रहे थे। साहब उनको रोजगार तो दो। सुबह हम लोग यहां पे नौ बजे आके बैठते हैं, रात को नौ बजे तक निकलते हैं। साहब नशा तो दूर, खाने का ही पता नहीं चलता। आप अगर उनको रोजगार दोगे तो कोई नशा नहीं करेगा। और रोजगार देने के लिए हमने क्या पॉलिसी बना रखी है? कोई यूथ पॉलिसी है क्या? आपने अभी कहा कि साहब हम चार लाख युवाओं को रोजगार देंगे। मैं स्वागत करता हूं, मैं टेबल बजा के आपके इस फैसला का स्वागत करता हूं। पर चार लाख युवाओं को रोजगार दोगे कैसे? वर्गीकरण किया आपने? आज के समय में हमारे यहां पे दो पॉइंट पांच करोड़, ढाई करोड़ के आसपास अठारह साल से कम युवा है। अट्ठासी लाख तो पहले से ही बैठे हैं और आने वाले पांच साल में सत्तर लाख की एक भीड़ और तैयार हो जाएगी। डेढ़ करोड़ जो बेरोजगार होंगे, उन डेढ़ करोड़ में चार लाख नौकरी, क्या ये ठीक है? कहा करे कि साहब ऊंट रे मांडे में जीरे वाली स्थिति हो जाए।
हमें नए संसाधन डेवलप करने पड़ेंगे हर क्षेत्र में, उसके लिए हमें सभी को मिलकर काम करना पड़ेगा। मेरा निवेदन कि यूथ पॉलिसी बनाई जाए, यूथ पॉलिसी पे हम सब मिलकर काम करते हैं। और मैं तो प्रदेश की सरकार से, हमारे खेल मंत्री जी से, युवा मंत्री जी से मैं निवेदन करना चाहूंगा कि अगर यूथ पॉलिसी में अगर कोई समस्या आ रही है, मैं यहां पे पूरी जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूं, आप ये जिम्मेदारी हम पे छोड़ें, आने वाले सात दिन में यूथ पॉलिसी बना के आपके सामने रखेंगे, इस सदन के सामने रखेंगे, ये विश्वास के साथ कह रहा हूं। साहब, अभी खेलों की बात हो रही थी, आज से ठीक तीन दिन बाद पेरिस में ओलंपिक गेम हो रहे हैं। हमारे पूरे दुनिया भर से दस हजार पांच सौ खिलाड़ी उस ओलंपिक में भाग लेंगे। सब देश के एक सौ सत्रह खिलाड़ी वहां पर भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। उन एक सौ सत्रह में से हमारे राजस्थान के कितने हैं? राजस्थान के हैं मात्र दो लोग। और जो दो लोग वो जा रहे हैं राजस्थान की तरफ से, राजस्थान गवर्नमेंट ने एक रुपया उनके प्रशिक्षण के लिए नहीं लगाया, वो खुद के खर्चे से वहां तक पहुंचे हैं। हम बात करते हैं साहब, हम खेलों में आगे बढ़ेंगे, कैसे बढ़ेंगे हम आगे? साहब, मैं निवेदन करना चाहूंगा कि अभी तक जो खेल परिषद जो यहां पे खेल संचालन का काम करती है, उसके अंदर कुल इकतालीस रजिस्टर्ड गेम है, पचास जिले हैं। अगर एक जिले में इकतालीस लोग लगाए जाए तो लगभग दो हज़ार पचास के आसपास प्रशिक्षकों की हमें जरूरत है। पर बड़ा दुख होता है साहब, दो सौ अड़तालीस खेल प्रशिक्षक की स्वीकृति हो चुकी है और वहां पर छियासठ प्रशिक्षक ही लगाए हुए हैं, लगभग एक सौ बयासी पद खाली पड़े हैं, एक भी अपने पास कोच नहीं है। बहुत गंभीर स्थिति है खेलों की। मैं निवेदन करना चाहूंगा हमारे रजत विजेता कर्नल राज्यवर्धन सिंह जी साहब से, जो कि खेल मंत्री है। साहब, बिना द्रोणाचार्य के अर्जुन तैयार नहीं हो सकते। मैं आज इस मौके पे सादुल स्पोर्ट्स की भी बात करूंगा। सादुल स्पोर्ट्स जो एकमात्र आवासीय स्पोर्ट्स सेंटर है, आज वहां पर स्थितियां बद से बदतर होती जा रही है। मेरा निवेदन है आपसे कि उन बच्चों की ओर भी आप ध्यान दें, उन खिलाड़ियों की ओर भी ध्यान दें। पिछले सोलह साल से उन खिलाड़ियों को भोजन भत्ते के रूप में एक रुपया भी इजाफा नहीं किया गया है। सोलह साल में महंगाई तो बढ़ गई, पर आज भी उनका भोजन भत्ता वो वैसा का वैसा है। आप देखेंगे कि साहब पचास डिग्री टेम्परेचर में भी वो खिलाड़ी, वो हमारे छोटे भाई जो आने वाले समय में राजस्थान का, भारत का नाम रोशन करेंगे, वो एक पंखे के नीचे बैठे हैं। हम तो बड़े बड़े एशियों में बैठे हैं साहब, पर उन खिलाड़ियों की बात कौन करेगा?
वो बीकानेर जिला है। खेल मंत्री जी, वो आपका खुद का जिला है। मेरा निवेदन रहेगा कि उस साधुगुल स्पोर्ट्स की तरफ आप विशेष ध्यान दें। साथ ही साथ मेरा निवेदन कि तमाम युवाओं के रोजगार के लिए आप नए संसाधन लाएं। मुझे समय दिया, इसलिए मैं सभापति महोदय आपका बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं।